Hello students, welcome to Global Online. This is Ankita Sood. So ICT में आज हम हार्डवेयर एंड सॉफ्टवेयर के मोस्ट इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स को डिस्कस करने वाले हैं। ये दोनों में डिफरेंसेस एग्जाम में पूछे जाते हैं या फिर आप लोगों से हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर की इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल्स दिए होंगे, आप लोगों को उनको मैच करना होगा, तो इस टाइप के क्वेश्चंस एग्जाम में आते हैं। सो, इस वीडियो के साथ ही स्टूडेंट्स आपके सारे कॉन्सेप्ट्स भी क्लियर हो जाएंगे, तो आप सभी इस सेशन में एंड तक बने रहिएगा।
स्टूडेंट्स, पेपर को qualify करने के लिए ये बहुत ज़रूरी है कि आप सभी एग्जामिनेशन के लेवल के हिसाब से तैयारी करें। एंड इसके लिए complete course मैं लेकर आई हूँ, जहाँ पर डेली Live Lectures के साथ आपका पूरा syllabus तो कवर हो ही जाएगा, साथ ही टॉपिक वाइज MCQs और PYQs भी हम आपको देते हैं। Notes बनाने में बच्चों का बहुत समय बर्बाद होता है, इसीलिए आपको यहाँ पर हम PDF Notes देते हैं जिसकी मदद से आप बहुत अच्छे से पढ़ाई कर सकते हो बिना अपना समय बर्बाद किए। साथ ही फुल syllabus Mock Test है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है आपकी रिविजन के लिए। एंड ये 5000 MCQ question bank में से मैं आपको गारंटी देती हूँ कि Paper 1 में 50 में से 35 प्लस क्वेश्चंस आपको यहाँ से जरूर देखने को मिलेंगे। न्यू बैच हमारा कमिंग मंडे से स्टार्ट होने वाला है। इस बैच के लिए और पूरी इंफॉर्मेशन के लिए आप या तो गिवन नंबर्स पर कांटेक्ट कर सकते हैं या फिर कुछ फ्री कंटेंट के लिए भी आप Global Online App को डाउनलोड कर सकते हो ताकि आपको पता चल जाए कि कैसा ये course है और कैसे हम आपको सर्विसेज प्रोवाइड करवाते हैं। सर्च बार में course को सर्च कीजिए, कंटेंट पर जाओगे तो English Hindi bilingual separate courses आपके सामने आ जाएंगे जहां पर आपको यूनिट वाइज फोल्डर्स मिल जाते हैं। इसका ये फायदा है कि आप चाहो तो किसी भी यूनिट में MCQs या थियरी के जरिए अपनी तैयारी शुरू कर सकते हो। एंड यकीन रखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट course है जो कि आपको एग्जाम में बहुत अच्छा स्कोर करने में मदद कर सकता है।
तो अब बढ़ते हैं अपने टॉपिक की ओर। सो यहाँ पे जैसे कि आप देख सकते हो, हम बात कर रहे हैं कंप्यूटर हार्डवेयर एंड सॉफ्टवेयर की। तो कंप्यूटर सिस्टम में जो भी, या फिर हम कंप्यूटर की बात करें, लैपटॉप की बात करें, मोबाइल्स की बात करें, कुछ भी यहाँ पे हो सकता है, ठीक है। बहुत से स्टूडेंट्स ऐसे होंगे जिनके पास लैपटॉप कंप्यूटर नहीं है, शायद उनको वो चलाना भी नहीं आता, तो आप लोग यहाँ पे मोबाइल का एग्जाम्पल लेकर के चीजों को समझ सकते हो, सब चीजें सेम ही रहेंगी, ठीक है। It is usually classified into two sections, जिसमें कि पहला हार्डवेयर आता है, दूसरा सॉफ्टवेयर आता है। इन दोनों के बिना कभी भी एक कंप्यूटर, एक मोबाइल या फिर कोई भी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस काम नहीं कर सकती। अगर हमारे पास हार्डवेयर है लेकिन सॉफ्टवेयर नहीं है, या फिर हमारे पास सॉफ्टवेयर है हार्डवेयर नहीं है, एक भी चीज अगर मिसिंग है तो हमारा सिस्टम कभी भी रन हो ही नहीं सकता। Although both the terms seem to be similar, लेकिन इन दोनों में डिफरेंस बहुत ज्यादा होते हैं। सो, जैसे कि आप लोग स्क्रीन पर देख सकते हो, ये वाला जो कंप्लीट सेक्शन है इसमें हार्डवेयर है एंड इस वाले सेक्शन में सॉफ्टवेयर हैं। अब देखो यहाँ पे जैसे हमने कंप्यूटर देखा, कंप्यूटर में ये स्क्रीन होती है, कंप्यूटर में ये कीबोर्ड होता है, सीपीयू होता है, प्रिंटर होता है, माउस होता है, स्पीकर्स होते हैं, ये सारी चीजें आती हैं हार्डवेयर की कैटेगरी में। सिंपल लैंग्वेज में हम इसको बताते हैं हार्डवेयर। हार्ड, हार्डवेयर मतलब जिस चीज को हम लोग इजीली टच कर सकते हैं, जिस चीज को हम लोग छू सकते हैं, उसको हार्डवेयर बोला जाता है, राइट। अब जैसे कि मान लीजिए हमारा मोबाइल है, ठीक है, मोबाइल में चार्जर होता है, चार्जर को हम लोग छू सकते हैं, ठीक है। मोबाइल की अगर बैटरी निकलती होगी तो बैटरी को हम छू सकते हैं, मोबाइल की जो एक्सटर्नल बॉडी है उसको हम छू सकते हैं। तो ये सारी चीजें क्या हो गई, ये सारी चीजें हो गई हार्डवेयर। एंड अगर सॉफ्टवेयर्स की बात करें, सॉफ्टवेयर्स के केस में जैसे कि अभी आप लोग यूट्यूब पर मेरी ये वीडियो देख रहे हो तो यूट्यूब क्या है, यूट्यूब एक सॉफ्टवेयर है। आप लोग व्हाट्सएप की मदद से हम लोगों को कांटेक्ट करोगे तो व्हाट्सएप क्या है, ये एक सॉफ्टवेयर है। गूगल हम लोग यूज करते हैं, ठीक है। इसके अलावा जैसे कि आप लोग यूजीसी नेट की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाते हो, वहां पे जाकर के फॉर्म फिल करते हो, ये सारी चीजें जो एक कंप्यूटर के अंदर या फिर एक मोबाइल के अंदर काम करती है वो होती है सॉफ्टवेयर, ठीक है। सो आई होप यहाँ से आप लोग चीजों को समझ चुके हो। अब एग्जाम में एक क्वेश्चन आपसे यही पूछा जा सकता है कि हार्डवेयर क्या होते हैं, सॉफ्टवेयर क्या होते हैं। एग्जाम में ऐसा होता है कि आपके पास मल्टीपल स्टेटमेंट्स दी हैं हार्डवेयर एंड सॉफ्टवेयर के रिगार्ड में, आपको बताना है कौन सी स्टेटमेंट्स ट्रू हैं या फिर कौन सी स्टेटमेंट्स फॉल्स हैं। इस तरह के क्वेश्चंस आते हैं। तो उसके लिए मैं आप लोगों के लिए कुछ इंपॉर्टेंट डेफिनेशंस लेकर के आई हूँ हार्डवेयर एंड सॉफ्टवेयर की, जो कि डेफिनेटली एग्जाम में आती हैं। इसमें से बहुत सी डेफिनेशंस प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से मैंने आपके लिए लाई हैं। तो सबसे पहले हार्डवेयर की बात करते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हो hardware refers to physical components of a computer that help to set up a computer system and execute the instructions. ठीक है, एक फिजिकल कंपोनेंट, फिजिकल चीजें वही होती है जिस चीज को हम टच कर सकते हैं, जैसा कि मैंने आपको मोबाइल के केस में अभी बताया है। अब स्टूडेंट्स यहाँ पे बोलोगे जैसे कि मैम, आप बोलोगे कि मैम आपने बोला मोबाइल के अंदर हम यूट्यूब चलाते हैं, मोबाइल के अंदर हम व्हाट्सएप चलाते हैं, ये सारे सॉफ्टवेयर हैं, यानी कि सॉफ्टवेयर है इसका मतलब क्या हो गया कि इसको हम लोग टच नहीं कर सकते। बट अब स्टूडेंट्स यहाँ पे जो शायद पहली बार ICT या कंप्यूटर पढ़ रहे हैं वो ये बोलेंगे कि हम लोग तो व्हाट्सएप पे टच कर सकते हैं, यूट्यूब पे टच कर सकते हैं, क्योंकि हमारा फोन तो टच स्क्रीन है। तो स्टूडेंट्स इस चीज को आप लोग ध्यान से सुन लीजिए कि आपका फोन की जो स्क्रीन है वो टच स्क्रीन है, आप स्क्रीन को टच कर रहे हो, ना कि आप लोग यूट्यूब और व्हाट्सएप को टच कर रहे हो। वो आपकी स्क्रीन के भी एक अंदर लेयर पे काम करते हैं जिसको कि हम लोग टच नहीं कर सकते, ये एक सॉफ्टवेयर ही होता है। ओके, फिर भी कोई डाउट है, हो सकता है जो स्टूडेंट्स पहली बार ये वीडियो देख रहे हैं उनके माइंड में बहुत से क्वेश्चंस आ रहे होंगे। आप जो भी क्वेरीज हैं कमेंट मुझे करते रहिए, मैं डेफिनेटली आपकी हेल्प करूंगी। सॉफ्टवेयर बोलते हैं it refers to the set of instructions that help users to interact with computer components. ठीक है, सो जो भी कंप्यूटर के अंदर काम करते हैं ये होते हैं सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस। अब एक चीज है यहाँ पे आपको याद रखनी है, हार्डवेयर जहां पे भी एक कीवर्ड है ये, ठीक है, जहां पे भी आपको फिजिकल कंपोनेंट टर्म नजर आएगी वो एक हार्डवेयर होता है। एंड जहां पे भी आपको सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस ये कीवर्ड नजर आएगा इसका मतलब है कि वो एक सॉफ्टवेयर है। आपने पूरी स्टेटमेंट पढ़नी नहीं है, जहां पे ये दो वर्ड्स मिल गए आप लोग आइडेंटिफाई कर सकते हो कि क्वेश्चन में सॉफ्टवेयर पूछा गया है या हार्डवेयर पूछा गया है।
नेक्स्ट स्टेटमेंट बोलती है hardware devices are manufactured using electronic components and other materials and software is written using various programming languages like Java, Python etcetera. ठीक है, सो हार्डवेयर जो होता है ना, ये बहुत से इलेक्ट्रॉनिक चीजों को जोड़ करके बनाया जाता है। ठीक है, जैसे कंप्यूटर देखोगे तो उसमें लोहा भी है, प्लास्टिक भी है, वायर्स भी हैं, ठीक है, बहुत सी चीजें हैं। लेकिन जो सॉफ्टवेयर है, जो व्हाट्सएप है, वो ह्यूमन बनाते हैं। हम लोग कुछ लैंग्वेजेस होती हैं, प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस, उनमें उसको लिखते हैं कोड को एंड एक सॉफ्टवेयर बन जाता है। तीसरी स्टेटमेंट बोलती है since hardware is of physical nature we can touch and see. ये मैंने आपको बता दिया। तो सॉफ्टवेयर फिजिकल नेचर का नहीं होता तो हम उसको टच और सी नहीं कर सकते, हम सिर्फ उसको डिजिटली कंप्यूटर या मोबाइल के अंदर देख सकते हैं। तो अभी भी अगर आपने अपना मोबाइल हाथ में पकड़ा है ये वीडियो देखने के लिए, तो देखो स्टूडेंट्स, बॉडी को आपने टच किया है मोबाइल की, ठीक है, आपके पास चार्जर है, आपके पास ईयरफोन्स हैं, ये सारे हार्डवेयर हैं। Okay, hardware is generally classified as input devices, output devices, storage and internal components. तो स्टूडेंट्स, इनपुट डिवाइसेस और आउटपुट डिवाइसेस क्या होती हैं, अगर आपको ये पता है तो बहुत अच्छी बात है। इन केस आपको इसके बारे में नहीं पता तो आप मुझे कमेंट कीजिए, कल की वीडियो मैं इसी पर बनाऊंगी एंड आपका ये कॉन्सेप्ट भी क्लियर हो जाएगा। ठीक है, and software is generally classified as system software and application software. तो सॉफ्टवेयर दो तरह के होते हैं, सिस्टम एंड एप्लीकेशन। इसको बस नाम याद रख लीजिए। क्योंकि ये फिजिकल नेचर होता है तो ये क्या होता है, समय के साथ साथ थोड़ा सा खराब हो जाता है। ठीक है, लेकिन जो सॉफ्टवेयर है ये इंटरनली काम करता है, तो ये फिजिकली जो है कभी भी खराब नहीं होता। हम ऐसा नहीं बोल सकते कि हमारे सॉफ्टवेयर में जंग लग गया, इसमें पानी चला गया तो हमारा सॉफ्टवेयर खराब हो गया। खराब हमेशा इस तरह से हार्डवेयर होता है, सॉफ्टवेयर कभी भी खराब नहीं होता। सॉफ्टवेयर में क्या प्रॉब्लम्स आती हैं, जैसे कि बग्स आ गया या फिर कोई वायरस हमारे सॉफ्टवेयर में आ गया तो वो थोड़ा सा प्रॉब्लम करता है, अदरवाइज वो कोई भी प्रॉब्लम जनरेट नहीं करता है। नेक्स्ट यहाँ पे बोला गया है hardware does not get infected by computer viruses. जो हमारे कंप्यूटर में अगर वायरस आ जाता है तो हार्डवेयर को उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन सॉफ्टवेयर को उससे बहुत फर्क पड़ता है। ठीक है, अगर मेरे मान लीजिए कि मैं गूगल पे यूज करती हूँ, आपने सभी ने गूगल पे का नाम सुना होगा, मैं गूगल पे यूज करती हूँ तो उस गूगल पे में मान लीजिए कि कोई वायरस आ गया, किसी वायरस ने एंटर कर लिया इस सॉफ्टवेयर में, देन क्या हो सकता है, हो सकता है कि मेरा अकाउंट पूरा खाली हो जाए, वो वायरस जो है वो किसी थर्ड पार्टी ने भेजा हो जिसकी वजह से कि मेरा सारा डेटा उनके पास चला जाए। सो वायरस अपने आप में ही एक बहुत बड़ा टॉपिक है। अगर इसके बारे में भी आपको नहीं पता एंड आप चाहते हो कि मैं इस टॉपिक को भी सेपरेटली कवर करूं तो अगेन मुझे कमेंट कीजिए, मैं डेफिनेटली नेक्स्ट डे इस पे आपके लिए सेपरेट वीडियो लेकर के आऊंगी। ठीक है, तो ये कुछ डिफरेंस थे कंप्यूटर हार्डवेयर एंड सॉफ्टवेयर में। आई होप स्टूडेंट्स आप लोग ये अच्छे से समझ चुके हो। So thank you so much for watching this video and I wish you all the very best.